Hey everyone, welcome to Raj economics and commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आप लोगों के बीच आ गया हूं Matrices का नेक्स्ट टॉपिक को लेकर के। जैसा कि आपको पता है, पिछले वीडियो में मैंने बताया था ट्रांसपोज ऑफ अ Matrix, ठीक है। तो अब देखते हैं some special matrices based on transpose, है ना। ट्रांसपोज के आधार पे Matrices के कुछ स्पेशल टाइप्स हैं, वो क्या है वो समझते हैं। सबसे पहला नंबर कहता है symmetric Matrix, ठीक है। तो symmetric Matrix का क्या मतलब होता है भाई? जब हमारे पास कोई एक Matrix दिया हो और उसका ट्रांसपोज निकाले, दोनों अगर इक्वल है तो वो क्या कहलाएगा? Symmetric matrix. क्लियर? जैसे देखिए हमारे पास एक एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है, क्या है? ए इक्वल्स कहता है इतना है, तो भाई ए का ट्रांसपोज क्या होगा? ए का ट्रांसपोज आपका हो जाएगा, देखो पहला रो बन जाएगा पहला कॉलम तो फाइव फोर वन फाइव फोर, दूसरा रो बन जाएगा दूसरा कॉलम फाइव टू सेवन, तीसरा रो बन जाएगा तीसरा कॉलम फोर सेवन थ्री। देखिए तो सेम आया है कि नहीं आया है? क्या यहाँ पे ए इक्वल्स ए ट्रांसपोज है, है ना? देखिए इसमें क्या होता है, जब ए का ट्रांसपोज निकालेंगे, है ना, तो सबसे पहले ये जो डायगोनल एलिमेंट है वो तो एज इट इज रहेगा, क्लियर। जो हमारा ए टू वन है, ए वन टू है, वो बन जाएगा ए टू वन के बराबर, ठीक है। जो हमारा ए वन थ्री एलिमेंट है मतलब फोर, वो बन जाएगा ए थ्री वन वाला एलिमेंट। जो हमारा एलिमेंट ए, मान लीजिए ए कितना है, ए वन टू हमारा ए टू वन बन गया, ए वन थ्री हमारा इतना बन गया। कहता है ए टू थ्री जो होगा वो क्या हो जाएगा, ए थ्री टू। ये आइटम आपस में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। देखिए ए वन टू हमारा क्या था, ए वन टू फाइव है इक्वल टू एट, अब क्या बन गया, ए टू वन बन गया। वो ए टू वन एक ही है कि नहीं है, देखिए, है ना। जो ए वन थ्री था वो फोर था, अब वो क्या बन गया, ए थ्री वन फोर है कि नहीं है। ए टू थ्री क्या था, सेवन है, यहाँ पे बन गया ए थ्री टू, देखिए तो हो गया। तो क्या है ये याद रखिएगा कि symmetric Matrix में ये फीचर्स याद रखिएगा कि ए बराबर ए का ट्रांसपोज होगा, है ना, या फिर A one two equals A two one, जो ट्रांसपोज, ये ट्रांसपोज वाला है, ठीक है, ये ट्रांसपोज वाला है। ट्रांसपोज जब करेंगे ना तो ए वन टू बन जाएगा ए टू वन, है ना, ए वन थ्री बन जाएगा A three one, A two three बन जाएगा ए थ्री टू, है ना। या फिर ऐसे भी बोलिए कि symmetric Matrix देखने का एक और तरीका है, वो क्या है वो क्लियरली समझिए, है ना। कहता है कोई भी ऐसा Matrix हो, है ना, जिसका एलिमेंट ए वन टू और ए टू वन सेम हो, ठीक है, फिर ए वन थ्री और ए थ्री वन सेम हो, ए टू थ्री और ए थ्री टू सेम हो, ठीक है। अगर ऐसा हो रहा है तो वो हमारा क्या होगा, वो हमारा होगा symmetric Matrix. लेकिन अगर उतना फीचर्स आपको याद ना रहे, ठीक है, तो सीधा सीधी इतना तो याद रख ही सकते हैं ना कि ए का ट्रांसपोज निकालिए, वो ए के बराबर ही हो, है ना, जो ए था वही ए रहे, तो वो क्या हो जाएगा, symmetric Matrix. क्लियर। जैसे हम एक एग्जांपल में इसको ही बता सकते हैं ना, जैसे आइडेंटिटी Matrix क्या होता है, आई इक्वल्स क्या होता है, I one zero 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 फिर one zero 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 one. Clear. तो यहाँ पे भी अगर आई का ट्रांसपोज कर दें तो सेम आएगा ना आंसर, पहला रो बन जाएगा पहला कॉलम, दूसरा रो बन जाएगा दूसरा कॉलम, तीसरा रो बन जाएगा तीसरा कॉलम, सेम आया ना। ये भी symmetric Matrix के अंतर्गत कंसीडर किए जा सकते हैं, ठीक है। बट बेसिकली हम लोग वो आइडेंटिटी Matrix ही होता है, तो हम लोग symmetric Matrix के जब भी बात करेंगे, कोई भी Matrix ए जिसका ट्रांसपोज निकाले वो ए के बराबर अगर हो, ठीक है, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, symmetric Matrix. क्लियर है। चलिए, तो ये पहला था। दूसरा देखते हैं। दूसरा कहता है Skew symmetric Matrix, है ना, क्या है, Skew symmetric Matrix. इसमें क्या होता है ना, जब ए का ट्रांसपोज निकालेंगे, क्या निकालेंगे, ए का ट्रांसपोज, तो वो किसके बराबर होगा, माइनस ए के बराबर होगा, ठीक है। देखिए कैसे, समझिए, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने ऊपर मैं लिख भी दिया हूं कि ए का जो ट्रांसपोज निकालेंगे वो किसके बराबर होगा, माइनस ए के बराबर, या फिर ए जो होगा वो माइनस ए का ट्रांसपोज के बराबर होगा। एक ही चीज है, मीनिंग एक ही है। क्लियर। देखिए कहता क्या है, अगर हम ए का ट्रांसपोज निकालें, ठीक है, तो क्या होगा, देखिए तो ए का ट्रांसपोज निकालें तो क्या होगा, पहला रो पहला कॉलम बन जाएगा जीरो फाइव थ्री फाइव, दूसरा रो दूसरा कॉलम बन जाएगा थ्री जीरो फोर, तीसरा रो तीसरा column minus five minus four zero. Clear है, देखिए, है ना। अब यहां से देखिए तो पूरा का पूरा अगर कॉमन निकाल ले, माइनस बाहर कर दें तो क्या होगा, जीरो को तो अफेक्ट नहीं होता, जीरो का जीरो होगा, माइनस थ्री का थ्री हो जाएगा, माइनस फाइव का फाइव हो जाएगा, थ्री का माइनस थ्री हो जाएगा, जीरो का क्या हो जाएगा, जीरो ही रहेगा, माइनस फोर का फोर हो जाएगा, फाइव जो हमारा है वो माइनस फाइव हो जाएगा, फोर माइनस फोर हो जाएगा, जीरो का जीरो रहेगा। क्लियर। देखिए तो ये हमारा क्या ए के बराबर है, बिल्कुल ए हमारा क्या था जो है वही ये आया है, है ना। तो अगर ए का ट्रांसपोज निकाला जाए और वो माइनस ए के बराबर हो तो उसको क्या बोलेंगे, Skew symmetric Matrix. क्लियर। अब देखिए आगे, तीसरा है ऑर्थोगोनल matrix. ऑर्थोगोनल matrix में क्या होता है ना कि अगर ए हमारे पास है, इंटू कर दे ए का ट्रांसपोज से, तो वो अगर थ्री ऑर्डर का है matrix, ठीक है, तो वो क्या होगा, थ्री ऑर्डर का आइडेंटिटी matrix आ जाएगा। आई यहाँ थ्री लिखा हुआ है, इसका मतलब थ्री ऑर्डर का आइडेंटिटी matrix, ठीक है, जिसमें तीन रो तीन कॉलम होंगे। क्लियर है? तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करके देखते हैं। ए हमारे पास दिया है, ए का ट्रांसपोज क्या होगा, ये तो बाहर है, सेम रहेगा, है ना। वन टू थ्री पहला, वन टू टू पहला, तो ये हो गया पहला कॉलम, ठीक है। फिर दूसरा क्या होगा, two one minus two minus two two minus one, ये हो गया हमारा ए का ट्रांसपोज। अब मल्टीप्लाई करने का आता है A into A into A का ट्रांसपोज क्या होगा भाई, तो सीधी सी बात है, वन बाय थ्री बाहर है, ए हमारा क्या है one two one two two, फिर two one minus two minus two two minus one, clear. और फिर हमारे पास ए का ट्रांसपोज क्या है, ए का ट्रांसपोज हमारे पास है वही वन बाय थ्री, ठीक है, क्या है one two minus two two one two two minus two minus one, clear. दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, तो देखिए आगे का पेज में ले जाते हैं, है ना। कहता है सबसे पहले one by one by three का वन बाय नाइन हो जाएगा, है ना। यहाँ पर भी वन बाय थ्री है, one one by three into करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन बाय नाइन। हाँ, अब पहला पहला रो हमारा क्या है, वन टू वन। एक काम करते हैं ना, मैं इसको यहीं पे मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, ठीक है। इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ, ये आप लोग लिख लिए होंगे, मैं इसको इरेज करता हूँ, बार बार उस पेज में जाने से बेटर है यहीं पे हम लोग लिख लें इसको, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है हमारे पास, यहाँ पे कहता है कि अगर इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ हो तो गुना कर देते। सबसे पहले हम लोग क्या करें, गुना, तो क्या हो जाएगा, one by three one by three one by nine हो जाएगा। और उसके बाद क्या हुआ, पहला रो को पहला कॉलम के साथ गुना करेंगे। पहला रो है वन वन टू टू, तो इसका पहला कॉलम क्या है, वो भी वन टू टू है, तो one into one plus two into two plus two into two, ठीक है, क्लियर हो गया। अब पहला रो को दूसरा कॉलम के साथ, one into two plus two into one plus two into minus two, ठीक है। अब पहला रो को तीसरा कॉलम के साथ, one into minus two plus two into two plus two into minus one, clear है, है ना। अब देखिए दूसरा रो को हम लोग गुना करते हैं, दूसरा रो को गुना करा जाए, ठीक है, तो क्या होगा, Two into one plus one into two plus minus two है, है ना, minus two into two, clear. अब दूसरा रो को दूसरा कॉलम के साथ गुना करेंगे, क्या होगा, two into two plus one into one plus minus two into minus two, है ना। आगे क्या हो जाएगा, देखिएगा सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम के साथ मैं गुना कर रहा हूँ तो ये आया है, ठीक है। अब क्या होगा, सेकेंड रो को थर्ड कॉलम के साथ गुना करिए, minus two into minus two plus two into two, फिर minus two into minus one. अब थर्ड रो को फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, minus two into one plus two into two minus one into two, ठीक है। फिर हम लोग थर्ड रो को सेकंड कॉलम के साथ, ठीक है, तो minus two into two plus two into one minus one into minus two, ठीक है। अब क्या करेंगे, minus two into minus two plus two into two minus one into minus one, clear है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको, है ना। अब देखिए, अब हमारे पास अगर इसको चेक किया जाए, ठीक है, तो क्या आएगा, हम इसको सॉल्व करते हैं अब आगे, है ना। आ, मैं डायरेक्टली वैल्यू लिख रहा हूँ, है ना, वन बाई नाइन इंटू, देखिए one plus four plus four कितना होगा, नाइन हो जाएगा। इधर कितना हो, टू टू फोर और माइनस फोर जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे फोर माइनस फोर ये भी जीरो हो जाएगा, आप सॉल्व करके देख सकते हो। इसको भी पूरा सॉल्व करें तो जीरो आएगा, फिर यहाँ पे सॉल्व करेंगे नाइन आएगा, फिर जीरो आएगा, फिर जीरो, फिर जीरो, फिर नाइन। आप इसको पूरा सॉल्व करके देखिए, यही आएगा आंसर, है ना। थोड़ा कैलकुलेशन अच्छे से चेक कीजिएगा, गलत नहीं होगा। अब वन बाई नाइन को अंदर ले जाते हैं, ठीक है, तो नाइन बाई नाइन, ठीक है, फिर जीरो बाई नाइन जीरो होगा, जीरो बाई नाइन जीरो होगा, फिर जीरो बाई नाइन जीरो, फिर नाइन बाई नाइन, है ना, जीरो बाई नाइन जीरो होगा, फिर नीचे zero by nine zero, zero by nine zero, फिर नाइन बाई नाइन कितना होगा, nine by nine. Clear. Solve करके इसको डायरेक्टली लिख सकते हैं, one zero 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 one zero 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 one. देखिए तो आइडेंटिटी Matrix आ गया ना थ्री ऑर्डर का, यही हमारा प्रूफ करना था। तो ऑर्थोगोनल Matrix क्या होगा, अगर A इंटू ए का ट्रांसपोज किया जाए या फिर ए ट्रांसपोज इंटू ए किया जाए और वो आइडेंटिटी Matrix आ जाए अगर वो थ्री ऑर्डर का है तो, तो ये ऑर्थोगोनल Matrix कहलाएगा। क्लियर है। चलिए, तो ये था आपका आज का यहाँ का सेशन, ठीक है। अब आगे देखते हैं।